हेलो दोस्तों, आज की इस Hindi to English translation video में हमारा sentence है, वह नहीं पढ़ रहा था। तो चलिए हम इसे English में translate करते हैं। तो पहले हम देखेंगे sentence किस तरह का है। अंत में आया है रहा था, इसलिए यह sentence है Past continuous tense का और ये negative है। तो negative sentence को English में translate करने का स्ट्रक्चर होता है, पहले सब्जेक्ट रहता है, इसमें सब्जेक्ट है वह, वह की English ही, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब। तो Past continuous tense में हेल्पिंग वर्ब होता है वाज या वर। तो यहाँ पे सब्जेक्ट के अनुसार लिखना है, तो ही के साथ वज लगता है, उसके बाद नॉट लगाएंगे, फिर वर्ब का आईएनजी फॉर्म। वर्ब इसमें पढ़ना को English में रीड कहते हैं, लेकिन यहाँ पे पढ़ना का दो मतलब हो सकता है, पढ़ना की English रीड और स्टडी। स्टडी का मतलब होता है पढ़ाई करना। जैसे कि sentence का यह मतलब है कि वह पढ़ाई नहीं कर रहा था, तो आप स्टडी लिखेंगे तो स्टडी का ING form studying. He was not studying, he was not studying. वह पढ़ नहीं रहा था, he wasn't studying. या फिर यदि पढ़ना का मतलब किसी लिखी हुई चीज़ को पढ़ने के लिए इस sentence का भाव है, तो आप कहेंगे he was not reading, he wasn't reading. वह किताब नहीं पढ़ रहा था, he was not reading a book. So friends, मिलते रहेंगे इसी तरह के और भी hindi to English translation के नए नए sentence प्रैक्टिस के साथ। Thank you for watching.